नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जीरो बारह Transformer से 12 वोल्ट और 24 वोल्ट सप्लाई कैसे लिया जा सकता है इसके बारे में पूरा बताने वाले हैं। जैसे कि आपको पता है, अगर आपको 24 वोल्ट करंट लेना है तो 12 0 12 Transformer अगर आपका होता है तो आप जो बीच वाला जो ब्लैक वायर होता है उसको छोड़ के और दोनों साइड साइड वायर लेते हैं तो आपका 24 वोल्ट हो जाता है। लेकिन केवल 0 12 Transformer से कैसे आपको 24 वोल्ट और 12 वोल्ट दोनों करंट ले सकते हैं, आज की इस वीडियो में पूरा फुल वायरिंग आपको हम बताएंगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा जिससे आप भी आप बड़ी आसानी से बना सकें। तो दोस्तों इस 0 12 Transformer से आपको 12 वोल्ट और 24 वोल्ट सप्लाई लेने के लिए सबसे पहले आपको दो डायोड लेना पड़ेगा। ये दो डायोड आप एम्पियर के हिसाब से, जैसे आपका दो एम्पियर Transformer है तो तीन एम्पियर आप कोई भी डायोड इस तरह का ले लीजिए। जैसे कि मैंने यहाँ लिया है चौवन I N चौवन जीरो आठ। अब इसको कैसे आपको जोड़ना है, देखिए यहाँ इसका है जो पूरा ब्लैक साइड है, ये हुआ एनोड और ये हुआ कैथोड, यानी ये पॉजिटिव और ये निगेटिव है। ठीक दूसरे डायोड को इस तरह से आप जैसे इसका इसके निगेटिव से इसके पॉजिटिव को आप इस तरह से सीरीज में इसको इस तरह से जोड़ देंगे। तो दोस्तों हमें डायोड को कुछ इस तरह से जोड़ लेना है। यहाँ देखिए पॉजिटिव पॉजिटिव निगेटिव, फिर इसका पॉजिटिव फिर निगेटिव, आपको सीरीज में इस तरह से डायोड को जोड़ लेना है। अब इस डायोड को हम हटा लेते हैं। अब आप यहाँ दो कैपेसिटर ले लीजिए। आप कैपेसिटर 35 वोल्ट भी ले सकते हैं, क्योंकि मेरे पास इस समय जो कैपेसिटर है ये सैंतालीस सौ यू एफ पचास वोल्ट कैपेसिटर है। दो कैपेसिटर आपको ले लेना है। अगर आपके पास 35 वोल्ट है, 25 वोल्ट है तो भी आप ले सकते हैं। अब इसे क्या करना है, जैसे देखिए इसका जो सफ़ेद धारी होता है, यहाँ आप देखेंगे यहाँ माइनस का सिंबल यहाँ बना हुआ है, तो इधर वाला लेग होता है माइनस और इस साइड वाला जो पूरा ब्लैक है ये होता है प्लस। तो इसको क्या करना है, आप ऐसे रखेंगे, एक का इधर प्लस रखेंगे और एक का इधर माइनस रखेंगे। और जो डायोड आपका है देखिए ये हुआ आपका, जब आप सप्लाई देंगे तो ये प्लस हो जाता है और ये माइनस हो जाता है। तो आपको क्या करना है, इसका जो माइनस है यहाँ इस तरह से कैथोड को आपको कैपेसिटर के प्लस वाले पे और इसका जो एनोड है इस कैपेसिटर के माइनस वाले पे इस तरह से आपको जोड़ लेना है। तो आपको कैपेसिटर को कुछ इस तरह से जोड़ लेना है। आप देख सकते हैं इधर इसका प्लस है और ये माइनस, इस तरह से आपको डायोड को भी जोड़ लेना है। इसके बाद जो इस साइड का दोनों ये प्लस और माइनस बचा हुआ है, यहाँ पे आपको एक वायर लेके और दोनों को आपस में इस तरह से जोड़ लेना है। अब ये हमारा सर्किट बन के कंप्लीट हो चुका है। इधर का हमने पूरा वायर से शॉर्ट कर दिया और इधर आप देख सकते हैं कि इसके प्लस पे डायोड का कैथोड और इस तरह से डायोड को हमने सीरीज में जोड़ दिया है। अब इस Transformer 0 12 जो Transformer हमारे पास है, इसका जानते ही हैं दो वायर होता है। तो यहाँ पे एसी में कोई प्लस और माइनस नहीं होता है, क्योंकि ट्रांसफार्मर हमारा जो आउट करता है ये 12 वोल्ट एसी करता है, तो आप किसी भी वायर को किसी ओर जोड़ सकते हैं। तो एक वायर को आपको जोड़ना है दोनों डायोड के बीच में, यहाँ पे इस तरह से यहाँ पे इसको जोड़ देना है। देखिए ये जोड़ देना है। और जो दूसरा वायर है, इस दूसरे वायर को आप कैपेसिटर के चाहे यहाँ जोड़िए, चाहे यहाँ जोड़िए, चाहे बीच में जोड़िए, मतलब आपको कहीं भी इसको जोड़ देना है इस पॉइंट पे। अब ये हमारा जो सर्किट है कंप्लीट बन गया है, जो ट्रांसफार्मर से कनेक्शन हमारा हो चुका है। अब हम इसको सप्लाई देंगे। तो यहाँ मैंने इसका सप्लाई ऑन कर दिया है। अब हम मल्टीमीटर से इसका वोल्टेज चेक करेंगे। अब मल्टीमीटर को हम 200 डीसी वोल्ट के रेंज में रख लेते हैं। और यहाँ देखिए जो कैपेसिटर का माइनस है यहाँ पे हम लगाते हैं और यहाँ पे देखिए 20 वोल्ट करंट दे रहा है। 20 वोल्ट आपको क्यों दे रहा है? क्योंकि यहाँ कोई लोड नहीं है और जो ट्रांसफार्मर से 12 वोल्ट 13 वोल्ट एसी निकलता है, जब उसको डीसी किया जाता है तो वो सप्लाई बढ़ जाती है। तो यहाँ 20 वोल्ट करंट मिल रहा है, जो कि आप कोई भी ब्रिज बनाएंगे उसमें मिलेगा। उसके बाद यहाँ आप देखिए इस तरह से यहाँ जो इसका माइनस है और यहाँ ये प्लस है। अब आप देख सकते हैं कि यहाँ जो उसी ट्रांसफार्मर 0 12 ट्रांसफार्मर से ठीक दुगना यानी 40 वोल्ट करंट यहाँ आपको मिल रहा है। यहाँ आप देखेंगे इस पर माइनस रखेंगे तो यहाँ भी आपको 20.2 और यहाँ रखेंगे तो भी आपको देखिए यहाँ माइनस सप्लाई आपको मिल जाएगी माइनस बीस दशमलव दो। और इस तरह से आप जब यहाँ ये प्राड पलट लेंगे तो यहाँ आपको ये प्लस के रूप में देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए ये जो पूरा हमने निगेटिव लगाया है, ये यहाँ पे एक वायर और यहाँ पे देखिए माइनस पे यहाँ रखेंगे तो यहाँ से आप 20 वोल्ट यानी 12 वोल्ट जो करंट यहाँ से ले सकते हैं। ठीक इसी तरह से यहाँ जब इधर आप माइनस कर देंगे, देखिए यहाँ पे जब माइनस आप लगाएंगे तो इस डायोड से आप यहाँ पे देखिए 20 वोल्ट करंट यहाँ से यानी जो एक्चुअल 12 वोल्ट होता है उसको आप ले सकते हैं। ये बढ़ा हुआ वोल्टेज आपको बिना लोड का इसलिए दिखा रहा है, ठीक है। और यहाँ देखिए अब यहाँ पे आप चेक करेंगे तो भी आपको यहाँ 20 वोल्ट करंट दिखाएगा। यहाँ से यहाँ पे चेक करेंगे, देखिए सॉरी यहाँ सट गया, हाँ देखिए यहाँ पे चेक करेंगे तो भी आपको यहाँ 20 वोल्ट करंट दिखाएगा। तो इस तरह से आप वेरिएबल करंट जो भी है आप 0 12 ट्रांसफार्मर से 12 वोल्ट और 24 वोल्ट करंट ले सकते हैं। यहाँ देखिए आपको अगर 12 वोल्ट करंट चाहिए तो क्या करिए, यहाँ माइनस जोड़ दीजिए इस वायर पे और यहाँ पे आप प्लस जोड़ लीजिए। देखिए यहाँ पे आप प्लस लगा लेंगे तो आपको यहाँ 12 वोल्ट करंट मिल जाएगा। लेकिन अगर आपको 24 वोल्ट करंट चाहिए तो क्या करना है, आपको एक वायर यहाँ जोड़ना है और एक वायर यहाँ जोड़ना है, तो आपको 24 वोल्ट करंट मिल जाएगा। यहाँ आप देख सकते हैं यहाँ 40 वोल्ट करंट दिखा रहा है। तो इस तरह से आप जीरो बारह Transformer से 12 वोल्ट और 24 वोल्ट करंट ले सकते हैं। उम्मीद करते हैं ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो। अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।